Hello students, हमने अपने previous वीडियो में कुछ letters, capital letters and small letters related exercise पढ़ी भी read की थी आज हम उस इस related दूसरी exercise है हमारी next उसे हम read करेंगे चलिए start करते हैं यहाँ पर आपको कुछ pictures भी दिख रहे हैं और कुछ letters write किये गए हैं उन pictures से related तो यहाँ पर d o g dog, dog means यहाँ पर कौन सा picture बना है, dog means पुट्ता, उसी तरह से यहाँ पर e double g egg, egg means अंडा f l o w e r flower, flower means क्या होता है, fool d r u m drum, drum means धोल e n g i n e engine, engine means engine ही होता है f r o g frog, frog means मेढग d o double l doll, doll means गुडिया e y e i i means आंग f a n fan, fan means क्या होता है, pankha चले, अब हम उसे related, यहाँ पर exercise दी गई है, इसे हम book में पहले fill करते हैं, फिर उसके बाद हम copy में इसे fill करेंगे book में, यहाँ पर क्या बना हुआ है, गुफ़ा बनी हुए, तो गुफ़ा को यहाँ पर हम क्या कहते है, den तो यहाँ पर e write किया गया है, तो हमें यहाँ write करना है d, n, d, e, n, den यहाँ पर e, t लिखा हुआ है, यह net बना हुआ है, तो यहाँ पर हम write करेंगे n, e, t, net यहाँ पर देखिए, यहाँ पर s, e लिखा हुआ है, तो हमें जो खाली जगा है, उसमें write करना है s, h, e, d, shed, next है हमारा hen, hen यहाँ पर, h, e, n, hen, 10, यहाँ पर 10 लिखा हुआ है, तो यहाँ पर हम write करेंगे, t, e, n, 10, p, i, n, pin इस तरह से book में आपको fill करना है, चलिए जो हमने वो exercise जो book में fill in the blanks किया था, उसी को हम copy पर भी note करते हैं, आपको date, day, h, w, fill in the blanks, यह write करना है, उसके बाद, उसी letters को हम copy में write करेंगे, first है हमारा, dash, e, dash, तो हम यहाँ पर fill करेंगे, d, e, n, then, second, dash, e, t, तो हम यहाँ write करेंगे, n, e, t, net, फिर है हमारा, s, dash, e, dash, तो हम यहाँ पर write करेंगे, s, h, e, d, shed, four, dash, e, n, तो हम यहाँ write करेंगे, h, e, n, hen, five है, dash, e, dash, तो हम यह write करेंगे, t, e, n, ten, dash, i, dash, तो हम यहाँ write होगा, p, i, n, pen, pen, इस तरह से आपको यह exercise write करना है, and learn भी करना है,